जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। अगर आप तंत्र संबंधी विभिन्न विषयों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के इच्छुक रहते हैं, आप तंत्र प्रेमी हैं, तंत्र साहित्य के प्रेमी हैं, तो आप हमारे साथ इस चैनल में जुड़ें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमारे अन्य ग्रुप से जुड़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अन्य ग्रुप्स के लिंक दिए हुए हैं। आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे अघोर अमावस्या, तारा महाविद्या तारा अमावस्या के विषय में। जो भी लोग तंत्र संप्रदाय से संबंधित हैं, चाहे वो नाथ परंपरा में हो, किसी अन्य परंपरा में हो, कौल परंपरा में हो, शाक्त में हो, या फिर आप स्वयं भी बिना किसी गुरु परंपरा के अगर आप तंत्र संबंधी क्रियाओं में संलिप्त हैं, या फिर आप तंत्रोक्त पद्धति से, सात्विक विधान से ही सही लेकिन तंत्रोक्त पद्धति से आप किसी भी महाशक्ति की उपासना कर रहे हैं, तो यह दिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, इन सभी जगहों में, यानी पूर्वोत्तर राज्यों में, पश्चिम बंगाल से लेकर के आसाम से लेकर के नागालैंड से लेकर के अब बांग्लादेश के जो ये क्षेत्र हैं, इस इलाके में जितने भी साधक हैं, जितने भी इस क्षेत्र के क्षेत्रीय तांत्रिक बोल लीजिए, इस तरह के विद्याओं को अनुसरण करने वाले जो लोग हैं, वे सभी के सभी लोग भाद्रपद की अमावस्या तिथि को तारापीठ में अवश्य आते हैं महाशमशान की साधना करने, महाशमशान में अपने विद्याओं को जागृत करने, वहाँ बैठ करके विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान पुरस्चरण इत्यादि करने और भगवती महाविद्या तारा की दर्शन करने। इस दिन तारा जयंती नहीं है, लेकिन यह इस दिन का बहुत ही महत्व है। तंत्रोक्त साधनाओं में इस दिन का बहुत ही महत्व है। तो इस दिन जो है, इस वर्ष 2021 में महाविद्या तारा अमावस्या, अघोर अमावस्या, अघोर चतुर्दशी जो पड़ रही है, चतुर्दशी से संयुक्त होकर के जो अमावस्या पड़ रही है, वह आपको 6 सितंबर सोमवार के दिन पड़ रही है। चतुर्दशी तिथि 5 सितंबर को रहेगी, तो 5 सितंबर से 4 सितंबर की रात्रि से जो है आरंभ हो जाएगी सारी साधनाएं। 4 सितंबर की रात्रि यानी चतुर्दशी तिथि जब भी, भी लग रही है रात्रिकालीन, उस समय से यह साधनाएं जो है लोग आरंभ कर देते हैं और अमावस्या तिथि के विसर्जन होने तक जो है अपने मंत्र तंत्र इत्यादि जो भी साधना उनको करनी होती है वो सभी कर रहे होते हैं। तो आप अगर सामान्य साधक हैं, आपको इस विषय में जानकारी नहीं है तो यह जानकारी आप लें, इसे आप सही तरीके से समझें और करें। इस दिन क्या करना चाहिए, अगर आप साबर क्षेत्र से संबंधित हैं तो साबर मंत्रों की या अन्य अपने तंत्रोक्त विधियों से आप पूजन करते हैं, सहस्त्रार्चन इत्यादि करते हैं, तो चतुर्दशी की रात्रि और अमावस्या की रात्रि जो रहेगी, आपको 3 तिथि पूरा का पूरा जो है इन्वॉल्व कर लेना है। इस बार जैसे आप रविवार, सोमवार और मंगलवार की रात्रि तक या मंगलवार की सुबह तक जो है आप अपने मंत्रों का जप कर सकते हैं। विधि विधान आप अपने इष्ट देवता के अनुसार ही रखें। जैसे कि हम मान लेते हैं कि आप में से कोई साधक जो है महाविद्या भगवती महाकालिका की साधना कर रहे हैं, तो आप उनकी जिस भी मंत्र का बार बार साधना, अनुष्ठान, पुरस्करण इत्यादि किए हैं, उन मंत्रों का अनुष्ठान इस इन तिथियों में, इस अघोर चतुर्दशी महाविद्या तारा अमावस्या की तिथि में जरूर उसका जप, हवन इत्यादि करें। यह करना चाहिए। जो सामान्य दिनों में लाभ मिलता है उससे कई गुना अधिक लाभ इन दिनों में करने की होती है। इससे ना सिर्फ और सिर्फ आपको उस मंत्र का तपोबल बढ़ेगा, ना सिर्फ ऊर्जा बढ़ेगा, बल्कि आपके बहुत सारे ज्ञात अज्ञात पाप जो हैं उनका भी विनाश हो जाएगा। तो इस दिन का लाभ उठाना चाहिए। अघोर चतुर्दशी और अघोर अमावस्या जो है, महाविद्या तारा अमावस्या जो है, इसका लाभ प्रत्येक तंत्र प्रेमी को और साधकों को उठाना अवश्य ही चाहिए। तो इस वर्ष भी आप लाभ उठाएं। आगे के वर्ष में जब भी अघोर अमावस्या, महाविद्या तारा अमावस्या इत्यादि की तिथि जब भी पड़े तो आप सभी को प्रयास करना चाहिए, अगर सारा सिचुएशंस नॉर्मल है तो अपने आसपास के शक्तिपीठ में जाने का। उस दिन भगवती से संबंधित जितनी भी शक्तियां होती है, खास करके अगर वह तंत्रोक्त शक्तियां हैं या फिर वामाचार पद्धति से अगर कहीं पे साधना उपासना होता है, भगवती का सेवा पूजा होता है, अगर वैसा शक्तिपीठ आपके आसपास है तो आपको इस दिन जरूर जाना चाहिए। जैसे कि कामरूप कामाख्या भगवती महाविद्या तारापीठ, पश्चिम बंगाल बीरभूम में जो है, वहाँ रजरप्पा जो कि रहा झारखंड में पड़ता है, वहाँ बिहार में भी भगवती महाविद्या तारा का एक पीठ है, उस जगह, इस तरीके के जो क्षेत्र हैं, इस तरीके का जो जगह है, उन सभी जगहों में और अन्य भी जो लोक प्रचलित तंत्रोक्त पद्धति से पूजित होने वाले पीठ हैं, शक्ति पीठ हैं, उन सभी जगहों में आप इस दिन जाके हाजिरी लगा करके देखिए, आपके बहुत सारे रुके हुए कार्य जो है पूर्ण हो जाएंगे। आप अगर मंत्र तंत्र की साधना करते हैं, मंत्रों को जागृत करने का कार्य करते हैं, साधना में संलिप्त हैं और वह विशेष प्रभाव नहीं दे रही है, तो इस दिन का लाभ उठा करके देखिए, आपको बहुत ही विशेष लाभ होगा। आशा करता हूँ आज की वीडियो से आपकी जानकारी में वृद्धि हुई होगी। इस दिन का स्थिति का आप सभी लाभ उठाएं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।